अगला वाला क्वेश्चन देखिए, आपको सेकंड क्वेश्चन दिया गया था y बराबर कॉट इनवर्स कड़ी में one plus x square plus one upon x. इसका आज हम अवकलन करेंगे। आपको याद होगा मैंने ये बताया है कि अगर वन प्लस एक्स स्क्वायर कड़ी के अंदर रहे तो आपको यक्स बराबर क्या मानना है, टेन थीटा। अगर आप यक्स बराबर टेन थीटा मानते हैं तब बताइए ये वाला फलन क्या हो जाएगा, y बराबर कॉट इनवर्स कड़ी में one plus tan square theta plus one divide by कितना, टेन थीटा। और आप सभी को फार्मूला याद है कि one plus tan square theta किसके बराबर होता है, सेक स्क्वायर थीटा के। हम लिखेंगे क्या, sec square theta plus one upon में टेन थीटा। और सेक स्क्वायर थीटा अगर कड़ी के बाहर आएगा तो इसको लिखा जाएगा sec theta plus one upon में टेन थीटा। इसको हम थोड़ा सा सरल करते हैं, साइन कॉस में बदलते हैं। तो सेक थीटा का जो फार्मूला होता है वन अपान कॉस थीटा होता है और टेन थीटा का होता है sine theta upon cos theta. और एलसीएम लेके बताइए ये हो जाएगा कॉट इनवर्स, कॉस का इसमें गुणा कर दिया जाएगा, one plus cos theta upon क्या बचेगा, cos theta whole upon sine upon cos theta. Cancel हो गया, आपको क्या मिला, cot inverse one plus cos theta upon में कितना है, साइन थीटा। और थोड़ा सरल करें तो आपको मिलेगा cot inverse one plus cos का फार्मूला होता है two cos square theta by two minus one और साइन थीटा का फार्मूला होता है two sine theta by two cos theta by two. Next जो आप आगे लगाएंगे उसको कैसे किया जाएगा ध्यान दें।